तो आप सभी को हमारे इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत दोस्तों। मैं शिवम अपने YouTube channel technical Shivam पे स्वागत करता हूं। दोस्तों आज इस video के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप भी अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर google पर कुछ भी सर्च करते हैं, सर्च करने के बाद वहां पे आपको language problem देखने को मिल जाती है। जैसे मैं आपको यहां पे बताने वाला हूं, मैं यहां पे सर्च बार पे क्लिक करता हूं और यहां पे मैं सर्च कर लेता हूं कल का मौसम कैसा रहेगा। मैंने सर्च कर लिया। अब यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा कुछ इस तरह से आपको देखने को मिल रहा है। तो इस प्रॉब्लम को कैसे आप सॉल्व कर सकते हैं, इसकी लैंग्वेज कैसे आप चेंज कर सकते हैं। कुछ भी आप सर्च करते हैं तो आपको यही लैंग्वेज देखने को मिलती है, आप रीड भी नहीं कर पा रहे हैं, आपको पता भी नहीं चल रहा है। तो इस प्रॉब्लम को कैसे आप सॉल्व करोगे और यह प्रॉब्लम आपको कैसे देखने को मिलती है और यह प्रॉब्लम कैसे सॉल्व होगी अपने google के अंदर, तो वीडियो थोड़ा ध्यान से देखना पड़ेगा तभी आपको पता चलेगा। तो चलो दोस्तों आज का वीडियो कर लेते हैं स्टार्ट। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हमारी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए। अब यहाँ पे आपको करना क्या है, अपने मोबाइल फोन के अंदर यहाँ पे आपको google ओपन कर लेना है और यहाँ पे आपको सर्च बार पे क्लिक करना है और सर्च बार पे कुछ भी आप सर्च करेंगे तो वही आपको लैंग्वेज देखने को मिल जाती है जो मैंने आपको पहले ही दिखा दिया है। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, उस लैंग्वेज को चेंज करने के लिए आपको करना क्या पड़ेगा, थ्री डॉट पे क्लिक करना है, सेटिंग पे क्लिक करना है और यहाँ पे देखने को मिल जाता है लैंग्वेज एंड रेगिशन सेटिंग, आपको इस पे क्लिक करना है। और यहाँ पे देखने को मिल जाएगा सर्च लैंग्वेज, यानी कि google की जो सर्च लैंग्वेज है उसमें आपका प्रॉब्लम हो चुका है और उसे यहाँ पे आप चेंज कर सकते हैं। ये गलती से आपका लैंग्वेज चेंज हो गया है तो आपको इस पे क्लिक करना है और यहाँ पे जो भी आप सेट करना चाहते हैं उसे आप सेट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे इंग्लिश को सेट कर देता हूँ और यहाँ पे यूनाइटेड यहाँ पे किंगडम को सेट कर देता हूँ। अब दोस्तों क्या होगा कि अपने मैं google पर कुछ भी सर्च करूंगा तो हमें वो प्रॉब्लम आप देखने को नहीं मिलेगी। जैसे मैं सर्च बार पे क्लिक करता हूं और मैं सर्च कर लेता हूं फिर से वही कल का मौसम कैसा रहेगा, तो अब यहाँ पे आपका वो प्रॉब्लम पूरी तरीके से सॉल्व हो जाएगा और यहाँ पे आपके हिसाब से आपका यहाँ पे लैंग्वेज देखने को मिलेगा और किसी भी आर्टिकल को अब यहाँ पे आप आसानी से पढ़ सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे सर्च कर दिया है कल का मौसम कैसे रहेगा, फिर से मैं बैक करता हूं और फिर से मैं यहाँ पे सर्च कर लेता हूं कल का मौसम कैसा रहेगा, तो आपके सामने ओपन होकर आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको पूरा का पूरा हिंदी में देखने को मिलेगा, इंग्लिश में देखने को मिलेगा और समझ में भी आपको आएगा। तो ऐसे आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं और इस प्रॉब्लम को इसी तरीके से सॉल्व किया जाता है google के अंदर। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।